कैसे हो भाई सभी प्यारे प्यारे छात्रों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पर। मैं हूं आयुष चौहान और बीएड के बाद अब NIOS D.el.ed का जो भविष्य है वो भी अधर में चला गया है। और जिन बच्चों ने जैसे बीएड किया था प्राथमिक के लिए, ऐसे जिन लोगों ने NIOS से D.el.ed किया था, अब वो लोग भी प्राथमिक से बाहर हो गए हैं। हाँ, लेकिन ये मैंने क्यों कहा कि ये हार में थोड़ी बहुत जीत भी है कहीं ना कहीं पर, और NIOS D.el.ed जीत कर भी हार गया है। तो इस चीज़ को मैं आपको थोड़ा सा पीछे चलिए स्टोरी में तब सिखाता हूँ। आरटीई 2009 जब आया तो उसमें कुछ नियम और कानून तय किए गए कि बच्चों को हम एजुकेशन तो दे रहे हैं, राइट टू एजुकेशन तो दे रहे हैं, लेकिन गुणवत्ता भी तय होनी चाहिए। तो गुणवत्ता तय करने के लिए एनसीटीई ने कुछ पॉइंट्स डाल दिए कि भाई ऐसे ऐसे दो साल का आपका कोर्स होना चाहिए और आपने कोई टेट एग्ज़ाम पास किया हो। तो जो उससे पहले के सरकारी टीचर नौकरी भी कर रहे थे ना, उन लोगों को भी अगर उन्होंने बगैर कोई बीएड बीटीसी या डिप्लोमा किए हुए नौकरी हासिल की थी तो उन्हें भी कहा गया कि आप भी नौकरी, मतलब आप भी ये डिप्लोमा कीजिए, आप भी जो ट्रेनिंग कोर्स है वो ज़रूर कीजिए, और बाद में टेट एग्ज़ाम भी क्लियर करने का उन लोगों को मौका दिया गया। तो अब जो लोग पहले से नौकरी कर रहे थे उनके लिए बड़ा चैलेंजिंग था कि वो नौकरी भी करें अपनी और वो अपना ट्रेनिंग कोर्स भी पूरा करें। तो उसके लिए NIOS यानी कि national institute of open schooling ने जो है डिप्लोमा उन्हें ओपन से प्रोवाइड करने का प्रावधान किया। और जहां की नॉर्मल D.el.ed में छः महीने की ट्रेनिंग होती है, इस कोर्स में 24 महीने के बजाय समय रखा गया 18 महीने, क्योंकि जो पहले से जॉब पर टीचर्स थे या जो पहले से नौकरी कर रहे थे किसी न किसी स्तर पर, राज्य सरकार, केंद्र सरकार या किसी भी स्तर पर नौकरी कर रहे थे, उन्हें तो ट्रेनिंग की जरूरत नहीं थी, स्कूलों में तो पढ़ा ही रहे थे। तो उन्हें सिर्फ 18 महीने की वो ट्रेनिंग, मतलब सिर्फ टीचर ट्रेनिंग कराई गई, उन्हें वो पढ़ाई वाला कोर्स कराया गया, जो स्कूलों में ट्रेनिंग दी जाती है छः महीने की वो नहीं कराई गई। तो ये 18 महीने का कोर्स ओपन किया गया 2017 के एंड में। उस टाइम पे जब इसे ओपन किया गया तो इसमें क्योंकि इसकी फीस काफ़ी कम थी, ओपन से ही हो रहा था, तो नॉर्मल स्टूडेंट्स जो थे, ये हालांकि ऑन किया गया था, ये प्रोग्राम चलाया गया था, NIOS ने इसकी पहल टीचर्स के लिए की थी जो पहले से नौकरी पर थी। लेकिन जो नॉर्मल स्टूडेंट्स थे, जो कहीं टीचर नहीं थे और नॉर्मल D.el.ed करना चाहते थे, उन्होंने भी इसे फिल कर दिया। और फिल करने के बाद बाद में उन्होंने मांग की कि हमें भी वैलिड ठहराया जाए। अब उसी को लेकर ये सारी कहानी शुरू होती है और आज इस कहानी का जो अंत होता है, दुखद अंत होता है, जानकारी के अभाव में वापस फिर से वही जो बीएड के केस में हुआ और हमारे देश में कानूनों की रूपरेखा पर स्पष्टता ना होने के कारण हुआ। तो दुखद अंत ये हुआ कि जिन स्टूडेंट्स ने टीचर्स से अलग इस ट्रेनिंग कोर्स को किया था वो तो अब अवैध हैं किसी भी रूप से प्राथमिक भर्ती में हिस्सा लेने के लिए कहीं भी किसी भी राज्य में। NIOS से जो कोर्स किया गया, मैं फिर से बता दूं, अगर आप उस समय कोई स्टूडेंट थे और कहीं पर नौकरी नहीं कर रहे थे, किसी प्रकार से किसी नगर निगम के तहत आने वाले स्कूलों में, किसी राज्य सरकार के स्कूलों में, किसी केंद्र सरकार के स्कूलों में अगर आप परमानेंट टीचर नहीं थे और आपको ये कोर्स नहीं कराया गया था, तो आप इनवैलिड है, आगे की भर्तियों में आप नहीं भर पाएंगे। इसके साथ साथ ही जिन टीचर्स ने उस समय पे कोर्स किया था तो उन लोगों के लिए तो कोर्स चलाया गया था, उनके लिए NIOS D.el.ed valid है। वो लोग जो है अगर कभी भरना चाहें, कोई और फॉर्म भरना चाहे, वैसे उन्हें ज़रूरत होगी नहीं, वो सब पहले टीचर्स थे ही, उन्हीं के लिए सिर्फ ये था कि एक टीचर ट्रेनिंग कोर्स हो जाएगा, चलाया गया था, तो वो लोग वैलिड हैं, उनके लिए NIOS D.el.ed valid है, लेकिन इन लोगों के लिए नहीं है। तो ये एक तरीके से जीत कर भी हार हुई उन स्टूडेंट्स के लिए। खैर, अब इसका बीएड बीटीसी पर क्या असर होगा, अगर आप इस पूरे जजमेंट को पढ़ें तो 38 पेज का जजमेंट है, इसमें अगर आप पढ़ें तो पॉइंट्स जो है वही हैं कि हायर क्वालिफिकेशन लोअर क्वालिफिकेशन। ये 18 महीने का कोर्स था, क्या इसे 2 साल के बराबर माना जा सकता था? तो एनसीटीई ने मना कर दिया कि नहीं मान सकते। फिर जो एक बीएड जो कोर्स है वो अपर कोर्स था, उसे भी यही कहकर मना किया गया था कि अपर कोर्स है, आप लोगों को तो बड़ी क्लासेस को पढ़ाना सिखाया जाता, आप छोटी क्लासेस को नहीं पढ़ा सकते, ये कहकर मना किया था। तो वही जो बीएड के भविष्य के साथ हुआ था, NIOS D.el.ed के भविष्य के साथ। उम्मीद करता हूँ संक्षेप में मैं आपको सारी बातें समझा पाया हूँगा, क्या हुआ था, क्या फैसला आया है और अब क्या भविष्य है, ये आप लोग समझ पाए होंगे। उम्मीद है अगली बार आप सही जानकारी सही तरीके से कोई कोर्स चुन रहे होंगे, सही लोगों से जानकारी ले रहे होंगे, ये मैं उम्मीद करता हूँ। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा।